हलो दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत आप सबका क्रिक ट्रैकर के इस नए विडियो में आज मैं करने वाला हूँ आपकी मदद न्यूजिलान और विंडीज के बीच खेले जाने वाले सेकिंड ट्वेंटी है मुकाबले की 11 मिकेट्स फैंटेसी टीम बनाने में सबसे पहले आप डाउनलोड कर लिजे 11 मिकेट्स का आप विडियो के डिस्क्रिप्शिन में मैंने लिंक्स दे दी हैं दोनों ही एंड्रोड और आइस के लिए साथ ही रियल टाइम फैंटेसी अपडेट्स के लिए आप फॉलोग कर सकते हैं क्रिक ट्रैकर का टेलीग्राम पेज तो चलिए जल्दी से वीडियो का हम शुरू करते हैं पहला ट्रीट्मेंट याए मुकाबला बहुत ही मज़दार हुआ था फैन्स को खूब एंटर्टेन किया था दोनों टीम्स ने लंबे लंबे छक्के लगाये थे एक हाई स्कोरिंग क्लैश हुआ था अंत में न्यूजिलैंड ने वो सफल रंचेस करके दिखाया चलिए इस मैच की टीम की हम बात करने हैं सबसे पहले विकेट कीपर मेरी टीम में है टोटल दो सबसे पहले निकलस पूरन विंडीज के लिए अच्छा परफॉर्म करते हैं अभी अभी इंडियन टीट्वेंटी लीग का एक सक्सेस्फुल सीजन राउंड के लिए पहले मैच में रंस नहीं बना पाये जल्दी आउट हो गये इस बार यह लंबे लंबे हिट्स लगा सकते हैं आपके लिए बहुत सारे पॉइंट्स ला सकते हैं मेरी टीम पे दूसरे विकेट कीपर है न्यूजिलांड के टीम साइफ़र्ट पिछले मैच में एक स्टार्ट मिला था उससे कनवर्ट नहीं कर पाये थे लंबे लंबे चके ये भी बहुत उंदा लगाते हैं बहुत सारे पॉइंट्स ला सकते हैं टीम के बल्लेवाजों की बात करते हैं मेरी टीम में हैं तीन तीनों ही न्यूजिलांड के हैं सबसे पहले कॉनवे पिछले ही मैच में इनका T20 इंटनाशनल डेब्य हुआ था बहुत कमाल की एक पारी खेली थी 41 रंस बनाया थे 29 बॉल्स में रंचेस में बहुत बढ़िया उनका कॉंट्रिबुईशन रहा था टीम को जीत तक लेकर गए थे अगले दोनों ही नाम इंटनाशनल क्रिकेट के दो एक्सपिरियंस खिलाडी हैं सबसे पहले मैं बात करूँगा मार्टिन गप्तिल की क्या कमाल की ओपनर है हम सबने इनका क्रिकेट देखा है पावर प्ले का बहुत उन्दा यूज करते हैं लंबे लंबे हिट्स लगाते हैं किसी भी बोलर के सामने पीछे नहीं हटते हैं अटैकिं क्रिकेट खेलते हैं अपना जो पहला गेम था इनको इतना अच्छा स्टार्ट नहीं मेरा जल्दी आउट हो गयते यहां पे अपने टीम के लिए बड़ा स्कोर बनाना चाहेंगे मार्टिन गप्टिल के बाद टीम में रॉस टेलर बहुत एक्सपीडेंस डाम यह भी है बहुत सारा इंटरनाशनल क्रिकेट का एक्सपीडेंस है इनके पास में इनका भी जो पहला मैच था वो इतना अच्छा नहीं दा था जल्दी आउट हो गयते लेकिन किसी भी सिचुएशन में बहुत अच्छा कॉंट्रिब्यूट कर सकते हैं टीम को इंपोर्टेंट सिचुएशन में गेम्स जिताएंवें आप इन पे भरोसा कर सकते हैं आपके लिए पॉइंट जरूर लाएंगे चलिए ओल राउंडर्स की बात करते हैं मेरी टीम में तीन ओल राउंडर्स सबसे पहले न्यूजिलैंड के जेम्स नीशम पहले मैच की जो विक्टरी थी उसमें बहुत बड़ा कॉंट्रिविशन था नीशम का दोसों की स्ट्राइक रेट से खेले थे 24 बॉल्स में 48 रंस तीन कमाल के चक्के लगाये थे बोलिंग में थोड़े से एक्स्पेंसिफ जरूर है मगर उसको इस मैच में आते वे चेंज करना चाहेंगे लंबे-लंबे चक्के ये फिर से लगा सकते हैं आपके लिए पॉइंट्स की बारिश हो सकती है मेरी टीम के दूसरे ओल राउंडर है बहुत इंपोर्टन खिलाड़ी होने वाले हैं मैं कारन पोलाड की मैंने अपने टीम का वाइस कैटन भी बना रहा हूँ पहले गेम में आठ लंबे-लंबे चक्के लगाये थे 75 रंस बनाये थे 37 बाल्स में बहुत उंदा वो इनिंग्स साथ ही में बोलिंग से भी कॉंट्रिब्यूट किया था सेट बैट्समन कॉन्वे का विकेट लिया था टीम को अल्मोस जीत दिला दी थी वहाँ पर टीम के तीसरे अल्राउंडर है न्यूज़लैंड के मिचल सांटिनर पहले गेम में बोलिंग से इतना कॉंट्रिब्यूट नहीं कर पाए विकेट नहीं निकाल पाए मगर बल्ले इसे जरूर किया था 18 बॉल्स में 31 रंस तीन उंदा छक्के उन्होंने भी लगाये थे इस गेम में भी बड़े बड़े हिंट्स लगा सकते हैं साथ ही विकेट जरूर निकालना चाहेंगे आपके लिए बहुत सारे पॉइंट्स ला सकते हैं टीम के बोलर्स की बात करते हैं सबसे पहला नाम है लॉकी फर्गिसन का पहले टीट्वेंटी आई में क्या उंदा बोलिंग करिये बहुत कमाल का उनका स्पेल रहा चार ओवर्स में उनने 19 डॉट बॉल्स डाली साथ में 5 विकेट भी निकाले जी हाँ टीट्वेंटी मुकाबले में 5 विकेट हॉल लिया लॉकी फर्गिसन ने मैंने अपनी टीम का कैप्टन बना रहा हूँ आप इन्हें अपनी टीम में जरूर लीजिए पॉइंट्स की पारिश कर देंगे आपके लिए दूसरे बोलर है विंडीज के ओशेन थॉमस अपनी टीम के लिए बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया पहले टीट्वेंटी आई में दो विकेट निकाले तीन ओवर में सिफ तेईस रंदी है बेस्ट बोलर रहते हैं उनके लिए इस गेम में भी विकेट्स निकाल सकते हैं एकॉनमी को कंट्रोल में रखते हैं आपके लिए बहुत सारे पॉइंट्स ला सकते हैं मेरी टीम के आखरी की लाड़ी है शेल्डन कोट्रेल इंडियन T20 लीग का सीजन इतना अच्छा नहीं गया उनके लिए लेकिन पहले मैच में लेगा कहीं नखेंगी वो फॉर्म में वापस आ चुके हैं चार ओवर अपने कंप्लीट के 30 रंदी है एकॉनमी अपनी टीम के लिए सबसे अच्छा था था उनका एक important wicket भी निकाला इस match में इन figures को और अच्छा करना चाहेंगे बहुत सारे wickets निकाल सकते हैं यहाँ पर 11 wickets आपको बहुत अच्छा option देता है टीम में 12th man चुनने का मेरी टीम के 12th man है विंडीज के गलें फिलिप्स captain और vice captain options की बात करें तो वहाँ पर guptill है, saoudi है और Nicholas Puren भी आपके लिए बहुत बड़े option हो सकते हैं चलिए टीम पर नज़र डाल लेते हैं top to bottom, सभी के सभी match winner T20 specialist कि राड़ी हैं कहीं सारे इस team में पहले T20 का आई performance repeat करना चाहेंगे fans को खूब entertain करना चाहेंगे और इस team से आप जीट सकते हैं बहुत सारे points और पैसे उसके लिए आपको download करना होगा 11 wickets का app वीडियो के description में आपको links मिल जाएंगे दोनों या Android और iOS के लिए साथ ही में वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर करिए share करिए, comments में मुझे अपनी fantasy team बताइए और अगर अभी तक आपने click tracker को follow या subscribe ने किया तो वो भी जरूर करिए, thank you